हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है शुक्रवार का, सुबह का टाइम है और 26 मई है तारीख, और मैं लग गई हूँ अपने काम में किचन में। सुबह सुबह आज जो है मैं बना रही हूँ आलू का पराठा। कल क्या हुआ था कि आ, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि मुझे आज आप लोगों के साथ ना कुछ चीज़ें डिस्कस करनी है। मन में बहुत कुछ जो है वो चल रहा है, काफ़ी दिनों से मैं बहुत कुछ देख रही हूँ, सुन रही हूँ, यूट्यूब पे बहुत कुछ चला हुआ है, तो उनमें से कुछ चीज़ें मुझे आज लोगों के साथ जो है वो डिस्कस करनी है। उससे पहले मैं वरुण का लंच रेडी कर लेती हूँ। और क्या हुआ था कि रात को मैं दाल भिगोना जो है, मुझे दाल बनानी थी, काली दाल, और वो मतलब माँ की दाल जो उसे बोलते ना, तो वो मुझे बनानी थी और मैं रात को भिगोना भूल गई थी। सुबह देखा तो कुछ टमाटर वगैरह भी ख़त्म हो गए थे, सब्ज़ी वगैरह लाए हुए मुझे चार पाँच दिन हो गए हैं, तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि आलू का पराठा ही बना देती हूँ। और वरुण को स्कूल में ना वैसे तो पराठा ले जाना पसंद है नहीं, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ आलू का पराठा ले जाना उसको पसंद है, अदरवाइज़ वैसा पराठा नहीं लेके जाता है, वो सिंपल रोटी ले जाना चाहे वो पसंद करता है। यहाँ पर आलू में मैंने दोबारा सीटियाँ लगवाई हैं, एक बार जो सीटियाँ लगाने के बाद चेक किया तो आलू कच्चे थे, तो दोबारा मैंने दो तीन सीटियाँ और लगवाई, तब जाके आलू जो है ये पके हैं। लेकिन ये आलू ना बहुत अच्छे हैं, इसमें क्या बेशक दो तीन सीटियाँ इसमें एक्स्ट्रा लगी हैं, लेकिन जब ये स्टफिंग वाले आलू का पराठा मैंने इसका बनाकर रेडी किया ना, तो हल्का सा भी नहीं फटा, बिल्कुल हल्का सा भी पराठा जो है वो हमारा फटा नहीं, और बहुत अच्छे से जो है वो बनकर रेडी हुआ था। बिल्कुल भी बहुत सारे आलूओं में आपने देखा ना पिच पिच से अजीब सा पानी सा पानी सा निकलता है, अजीब सी पिच पिच हो जाती है, वैसा कुछ भी नहीं हुआ था। और पराठा सिर्फ और सिर्फ एक आलू मैंने इसीलिए है क्योंकि पराठा सिर्फ और सिर्फ वरुण का बनेगा और किसी का पराठा नहीं बनने वाला है। इस आलू में ना दो पराठे बन जाएंगे, एक वरुण खा के जाएगा और एक जो है स्कूल लेकर जाने वाला है। बाकी बचे हुए आलू की जो है वो सब्ज़ी बनेगी। और थोड़ी सी ना कसूरी मेथी मैंने इसमें ऐड कर दिया ताकि टेस्ट इसका जो है वो बढ़ जाए। ज़्यादा मसाले कुछ नहीं ऐड करा मैंने, नमक ऐड करा, हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला और कुछ भी नहीं, जीरा मसाला ये वो जो होता है ना, मैंने कुछ भी इसमें ऐड नहीं किया है। तो जी सबसे पहले जो है मैं आप, मैंने जैसे आप लोगों को कहा था कि मुझे कुछ बात जो है वो डिस्कस कर, करनी है, मेरे मन में बहुत सारी चीज़ें जो है वो चल रही हैं। बहुत सारे दिनों से जो है मैं यूट्यूब पे काफ़ी सारी वीडियोस मेरे रिकमेंडेशन में भी आई हैं, बहुत सारी चीज़ें रिकमेंडेशन में आई तो मैंने खुद भी चेक करी है क्या चल रहा है। और मेरे जो यूट्यूब के फ्रेंड हैं दो तीन, आ, मैंने उन लोगों ने भी मेरे पास काफ़ी मतलब वीडियोस भी भेजी है, एक दो आ, जो है पेपर की, न्यूज़पेपर की कटिंग भी जो है मुझे भेजी। और एक दो जो आप में से सब्सक्राइबर हैं जो मेरे साथ मेरे व्हाट्सअप पे जो है, जिनके पास मेरे पास व्हाट्सअप नंबर है, मेरा पर्सनल नंबर है, तो जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो उन्होंने भी मुझे जो है वो कॉल पे बताया। तो मुझे सच में बताऊं, मुझे उन चीज़ों पे, उन बातों पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं हुआ कि क्या ये चीज़ें सच हैं। बात क्या है कि आ, मुझे कहते हैं ना बहुत बहुत अजीब लग रहा है, क्योंकि वो बात कहने के लिए ना बहुत ज़्यादा हिम्मत चाहिए, बहुत ज़्यादा। बात है आ, सपना की, यानी Snappy girl की। आ, उनकी जो last year I think corona time period में, लास्ट से लास्ट ईयर शायद कोरोना टाइम पीरियड में उनके हस्बैंड की जो है वो डेथ डेथ हुई थी। जब उनकी बेटी जो है पैदा हुई थी, उनकी बेटी बहुत छोटी थी। उसके बाद जो है उनके देवर ने उनसे शादी करी थी। बहुत ये वाली न्यूज़ भी बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में आई थी और न्यूज़पेपर वगैरह में, न्यूज़ चैनल्स वगैरह पे, यूट्यूब पे, हर जगह ये बात बहुत ज़्यादा रही थी। लेकिन पिछले एक महीने से फिर से जो है न्यूज़ लोग जो है वीडियोस बना रहे हैं यूट्यूब पे कि उनके जो दूसरे हस्बैंड थे, यानी देवर से जिन्होंने शादी करी थी, उनकी जो है फिर उनकी भी जो है वो डेथ हो गई है। तो जब से मैंने सुना ना, मैं एकदम बहुत ज़्यादा शौक हो गई हूँ, समझ में नहीं आ रहा कि आ, अपने ऊपर जो है इंसान ये सोच के चलता है कि जब एक लड़की है उसके दो दो हस्बैंड जो है ऐसे दो दोबारा पहले हस्बैंड चले गए, दोबारा शादी हुई, उनके हस्बैंड की भी एक्सीडेंट में उनकी डेथ हुई, तो सोच के भी जो है वो चीज़ें घबरा जाती हैं। मैं उस दिन से मैं सोच सोच के परेशान हूँ कि पता नहीं कैसे वो जो है उनकी दो बेटियाँ हैं, दूसरे हस्बैंड से भी एक बेटी है, दो तीन महीने की, ज़्यादा बड़ी नहीं हुई है, चार महीने की होगी ज़्यादा से ज़्यादा। तो आ, मतलब मैं तब से इन चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मन में घबराहट है कि वो अपने बच्चों को कैसे अकेले जो है वो पालेगी। उनके वैसे कहने को तो सास ससुर भी हैं, उनके दोनों बेटे गए हैं, उनका दुख जो है वो उसके दुख का अंदाज़ा जो है वो कोई लगा भी नहीं सकता है, सच कहूँ मैं तो। उन चीज़ों को लेकर ये फिर मुझे ना विश्वास भी नहीं हो रहा था, सच कहूँ। जब न्यूज़पेपर की कटिंग वगैरह भी मेरे पास आई थी व्हाट्सएप पे, तो मुझे विश्वास नहीं हो रहा था। मुझे ये था जब तक सपना की तरफ से कोई वीडियो नहीं आ जाती तब तक मैं इन चीज़ों पे भरोसा जो है बहुत, क्योंकि यूट्यूब पे तो लोग ऐसे भी बहुत सारी वीडियोस जो है बना देते हैं कुछ भी। तो जब सपना की वीडियो आई तब मुझे मैंने देखा वो सारी चीज़ें, मैं तब से बहुत ज़्यादा सदमे में हूँ, परेशान हूँ मैं उसकी हालत को सोच सोच कर, उसके परिवार की हालत को सोच कर, उसके सास ससुर की हालत को सोच कर, सपना की, उनके बच्चियों की ज़िंदगी को सोच कर, मतलब मैं बहुत बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या बोलूँ आप लोगों को, क्या नहीं। अब बस मैं यही चीज़ें जो है वो डिस्कस करना चाह रही थी। आ, बहुत सारे लोगों ने सपना को फोर्स किया कि वीडियो बनाओ, बताओ क्या कुछ हुआ, प्लीज़ उसको कुछ दिन के लिए उसके हाल पर जो है वो छोड़ दो।
हेलो जी, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। सुबह के सवा छः हो गए हैं और आज दिन जो है सुबह के पाँच बजे जैसा जो है वो निकला हुआ है, क्योंकि हो रही है बारिश और बारिश जो है वो बहुत तेज़ हो रही है, बहुत ज़्यादा।
ये देखो, हवा भी बहुत तेज़ चल रही है, बहुत तेज़, और बारिश भी बहुत तेज़ हो रही है। सुबह पाँच बजे से बारिश जो है, पाँच नहीं, हाँ पाँच बजे से ही जो है वो कुछ पहले से ही जो है वो बारिश हो रही है। तो सवा छः हो गए फ़िलहाल, चाय मैंने पी लिया, वरुण को उठा दिया है। मौसम बहुत अच्छा है और आज खाने में वरुण को दूंगी मैं नमकीन चावल। कहीं कहीं तहरी बोल देते हैं इसको, कहीं नमकीन चावल भी बोल, हम तो नमकीन चावल ही जो है वो बोलते हैं। क्योंकि क्या हुआ कल जो है माँ की थेरेपी का टाइम शाम का हो गया और आते टाइम मुझे टमाटर वगैरह लाना, सब्ज़ी लाना मुझे बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहा, तो आज कोई ऑप्शन नहीं है मेरे पास। मतलब टमाटर तो हर चीज़ में चाहिए ही चाहिए, बिना प्याज काम चल जाएगा, बिना लहसुन के काम चल जाएगा, टमाटर के बगैर काम नहीं चलेगा। तो मैंने अभी अभी जो है चावल भिगो कर रख दिए हैं, तब तक अपने छोटे मोटे काम करेंगे। और आज वरुण की भी मैं हेल्प करूँगी रेडी होने में, नहीं तो बहुत ज़्यादा जो है वो लेट हो जाएगा ये। और आज वरुण का लास्ट एग्ज़ाम है और शाम को जो है वरुण का समर वो है फन फन डे नहीं, समर सॉरी नाइट आउट है जो है, शाम को ही एग्ज़ाम दे के सवा दस साढ़े दस तक वापस आ जाएगा और उसके बाद साढ़े चार बजे फिर से इनकी स्कूल की बस आएगी। फिर जो है पाँच से लेकर नौ बजे तक इनका नाइट आउट है रात को, तो ये सवा नौ साढ़े नौ तक वापस आएगा। चलो बातें बहुत हो गई हैं, काम कर लेते हैं अपना फटाफट।
क्योंकि जिसके ऊपर बीतती है ना उसी को ही पता चलता है। और इतनी छोटी सी उम्र में इतने बड़े बड़े दुख देखना, इतनी बड़ी बड़ी तकलीफ़ें सहन करना कोई आम बात नहीं है। बहुत ही ज़्यादा हिम्मत चाहिए और वो मतलब कैसे जिएगी अब वो, क्या कुछ है। बहुत सारे लोग फोर्स कर रहे थे कि वीडियो बनाओ सपना की तरफ से। उनकी एक फ्रेंड है, उन्होंने अपडेट दी थी, तब जाके मुझे थोड़ा सा वो हुआ कि सच में ये न्यूज़ जो है वो रियल है। तो मैं तो सिर्फ इतना ही कहूँगी उन सारे यूट्यूबर्स को भी जो वीडियोस बना रहे हैं उनके ऊपर, प्लीज़ उसको उसके हाल पे छोड़ दो। एक महीना उन चीज़ों को हो गया है, उसको रिकवर होने दो। माना कि आप लोग भी उनकी फैमिली जो उनकी वीडियोस देखते हो, लेकिन फिर भी ये दुख जो है ऐसा है कि किसी के भरे से भी ये दुख नहीं भरने वाला है। तो आप ये मान के चलिए ज़िंदगियाँ जो है बहुत सारी ज़िंदगियाँ उजड़ गई। उस, उसके सास ससुर हैं, उसकी दो छोटी छोटी बच्चियाँ हैं, वो उसके सपना खुद है। तो प्लीज़ उसको जो है उनके हाल पर छोड़ दो। कुछ दिन के बाद जब वो रिकवर करेगी धीरे धीरे करके, इवन उसने वीडियो करी, उसने बहुत हिम्मत के साथ वो वीडियो बनाई, मैंने भी वो वीडियो देखी है और बहुत साहस, बहुत बहुत ज़्यादा हिम्मत चाहिए। उसने मतलब पूरा हिम्मत करके बताया कि वो पालेगी, उसके पास ऑप्शन भी नहीं है।
सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी प्लीज़ कुछ दिन के लिए उसको जो है उसके हाल पर जो है वो छोड़ दो। अभी जो है मैं आपको डायरेक्ट नेक्स्ट मॉर्निंग में मिल रही हूँ और नमकीन चावल बना रही हूँ, क्योंकि वरुण की छुट्टी जल्दी हो जाएगी, लंच वो लेकर नहीं जाएगा, थोड़ा बहुत जो है वो खा कर ही जाएगा, तो उसके लिए ये बना रही हूँ। और वरुण की तो, हिमांक की तो जो है वो छुट्टियाँ शुरू हो ही गई हैं। और सुबह सुबह जो है रात को बहुत तेज़ आंधी आ रही थी, सुबह सुबह आप लोगों ने देखा, अब भी छः बजे एकदम अंधेरे जैसा ही मौसम था, अदरवाइज़ छः बजे तो अच्छी खासा दिन जो है वो निकल आता है। और सुबह पाँच बजे के आसपास, साढ़े चार पाँच बजे के आसपास बारिश होना जब वो शुरू हो गई थी। तो यहाँ पर नमकीन चावल बनाऊंगी, साथ में वरुण को भी रेडी करूँगी, क्योंकि आ, मैंने सोचा आज नमकीन चावल में मैं जो वो सीटियाँ लगवा देती हूँ। पहली बार नमकीन चावलों में सीटियाँ लगवा रही हूँ, अदरवाइज़ मैं नमकीन चावल जो है आ, वो खुले ही बनाती हूँ। गर्म पानी मैंने डाला है थोड़ा सा और सीटियाँ लगवा दूँगी, दो सीटियाँ I think, मतलब एक लगवा के दूसरा जो उसमें छोड़ ही दूँगी उस सीटी को। और फिर जो है वरुण को छोड़ने आज स्कूटी पे तो जाऊँगी नहीं, पैदल पैदल जाऊँगी क्योंकि बारिश हो रही है और बच्चा भी गीला हो जाएगा और मैं भी जो है सारे कपड़े गीले हो जाएंगे, और इसीलिए। और बारिश में स्कूटी चलाने में हमारे यहाँ की गली ना थोड़ी टूटी फूटी हो गई है आजकल, इसलिए थोड़ी दिक्कत हो सकती है। चलिए अभी vlog एंड करूँगी। जो फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना।